हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi Study पे। दोस्तों आज की जो वीडियो है आप सभी के लिए एग्जाम से रिलेटेड क्या न्यूज़ निकल के आ रही है आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। साथ में दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे कि आपके एग्ज़ाम्स जो हैं वो कब हो सकेंगे और क्या आपको परीक्षा में प्रमोट किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा। आज क्या क्या न्यूज़ निकल के आई है साथ में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है, आपके साथ शेयर भी करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, सबसे पहले दिया गया कि छूटी बोर्ड परीक्षा कहीं भी दे सकेंगे छात्र। दोस्तों यहाँ पर सीबीएसई बोर्ड में बताया गया है कि छूटी परीक्षा आप लोग कहीं भी, यानी जो सीबीएसई वाले स्टूडेंट हैं वो कहीं भी दे सकते हैं, यानी अपने यार घर के आसपास अगर, जैसे कि मान लीजिए घर के आसपास अगर कोई सेंटर या कोई फिर अगर स्कूल है या इंटर कॉलेज है तो वहाँ पर भी ये लोग दे सकते हैं परीक्षा, ठीक है। ये खबर निकल के यहाँ पर आ रही दोस्तों याद आज के पेपर में यहाँ पर बताया गया कि सीबीएसई दसवीं और बारहवीं की बची हुई परीक्षाओं को लेकर छात्रों को एक और राह देने का फैसला किया है। बची हुई बोर्ड परीक्षाएं एक से पंद्रह जुलाई के बीच होनी है, लेकिन जो छात्र इस बीच दूसरे ज़िले में चले गए हैं उन्हें नज़दीक में ही परीक्षा केंद्र उपलब्ध कराया जाएगा। इसी सेम यही कंडीशन आपके डीएलएड वाले स्टूडेंट का भी है कि क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो दो दो सौ तीन तीन सौ किलोमीटर दूर कॉलेज चूज़ किए हैं और वहाँ पर डायरेक्ट कॉलेज उनको मिला है और वहाँ पर रह के पढ़ाई कर रहे थे, लेकिन अब इस टाइम लॉकडाउन में वो अपने घर चले गए हैं और घर से और जो कॉलेज की दूरी है या स्कूल की दूरी है वो लगभग दो तीन सौ किलोमीटर है, ठीक है। तो इस तरह में क्या करेंगे छात्र, जैसे मान लीजिए कोई छात्र है, ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई छात्र सुल्तानपुर का है और सुल्तानपुर के बाद वो मथुरा में अपना डायरेक्ट कॉलेज में एडमिशन है उसका, ठीक है, और अब वो इस टाइम कहाँ चला गया है, अपना फिर से सुल्तानपुर चला गया, लेकिन अब अगर एग्ज़ाम देना होगा तो वो वहाँ से तो आएगा नहीं इतनी दूर, ठीक है। तो इस इस तरह के कंडीशन में क्या किया जाएगा कि जो स्टूडेंट जहाँ जैसे सुल्तानपुर में है वो अपने घर में है तो उसके नज़दीक में जो भी सेंटर होगा, इंटर कॉलेज होगा, वहाँ पर वो एग्ज़ाम आराम से दे सकता है, ठीक है। उसकी डिटेल निकाल के और उसका जो सेंटर है वो वहीं पर लगा दिया जाएगा, ठीक है। इस तरह से डीएलएड में भी हो सकता है। तो ये आपके लिए बहुत ही बेहद खुशखबरी की बात है कि आप जस्ट अपने किलो डेढ़ किलोमीटर के अंदर की ही आप लोग अपना एग्ज़ाम दे सकेंगे, क्योंकि सभी के किलो डेढ़ किलोमीटर अंदर में ही क्या होता है कि जितने भी इंटर कॉलेज होते हैं कोई ना कोई इंटर कॉलेज होता ही है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने एग्ज़ाम आसानी के साथ दे सकते हैं, परीक्षा केंद्र उपलब्ध कराया जा सकता है वहाँ पर आप सभी को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मानव संसाधन विकास मंत्री के बयान जारी किया गया कि यह पता कि कोविड नाइन्टीन के प्रसार और लॉकडाउन के कारण स्कूलों के बंद हो जाने से काफ़ी छात्र अब उस जगह पर मौजूद नहीं है जहाँ से वे पिछली परीक्षाओं में उपस्थित हुए थे, और इनमें से कई छात्र छात्राओं के लिए हो सकता है कि पुराने परीक्षा केंद्र पर उपस्थित होना मुश्किल हो, ठीक है। तो ये हालांकि अभी सीबीएसई बोर्ड के लिए, लेकिन ऐसा आपकी भी एग्ज़ाम के साथ हो सकता है, आपको भी ऐसा कराया जा सकता है कि जो आपके एग्ज़ाम हैं, ठीक है, वो आपके घर के आसपास जितने भी सेंटर्स हैं उन्हीं सेंटरों में से आपको एक सेंटर प्रोवाइड कर दिया जाएगा किलो डेढ़ किलोमीटर के अंदर ही।
तो ये आपके लिए बेहद खुशखबरी की बात है। साथ में यहाँ पर दोस्तों आज निकल गया कि परीक्षा से ही छात्र हो सकेंगे प्रमोट, ठीक है, परीक्षा से ही छात्रों को करे प्रमोट, बिना परीक्षा से के छात्र यहाँ पर निकल के आ रही प्रयागराज से इलाहाबाद विश्वविद्यालय संबंध कॉलेजों से परीक्षा के परीक्षा के बाद ही सफल छात्रों को अगली कक्षा में प्रमोट किया जाएगा। यानी डायरेक्ट प्रमोट करने के, की जो मांग की जा रही थी उस पर धीरे धीरे रोक लगती नज़र आ रही है कि यहाँ डायरेक्ट प्रमोट ना किया जाए और उनसे थोड़ी बहुत परीक्षा करवा लिया जाए, भले ही क्वेश्चनों को कम कर दिया जाए, कोई पैटर्न चेंज कर दिया जाए, लेकिन थोड़ा बहुत एग्ज़ाम जरूर करवाया जाएगा, ठीक है। और ये बात यहाँ पर निकल के आई है। साथ में इस मांग को लेकर बुधवार अखिल भारतीय विद्यालय परिषद वी बी वी के कुलपति आर आर तिवारी को ज्ञापन सौंपा है। छात्रों ने कहा है कि कुछ छात्र संगठन और विश्वविद्यालय के कुछ प्रोफेसर की मांग है कि कोरोना महामारी में विश्वविद्यालय के छात्रों को बिना परीक्षा कराए अगली कक्षा में प्रमोट किया जाए, परंतु वी पी वी पी इसका विरोध करती है क्योंकि योग्यता हो होना अति आवश्यक है, क्योंकि योग्यता होना अति आवश्यक है जिसका माध्यम परीक्षा ही है। और पूर्व राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य शरद कुमार मिश्रा ने कहा कि यदि छात्र ने अध्ययन किया है तो डर कैसा है, ठीक है। यानी उन्होंने कहा कि अगर छात्र छात्र यही कह रहे हैं ना कि हमें डायरेक्ट प्रमोट कर दिया जाए, डायरेक्ट प्रमोट कर दिया जाए, लेकिन यहाँ पर बात निकल के आ रही है कि अगर छात्र ने अध्ययन किया है, अच्छे से तैयारी की, फिर डर कैसा है, ठीक है, और अध्ययन नहीं किया है तो फेल कैसा है, तो फल कैसा है, ठीक है। यानी यहाँ पर निकल के आ गया जो छात्र हैं वो डर रहे हैं एग्ज़ाम को लेकर के, इसी वजह से कह रहे हैं डायरेक्ट प्रमोट किया जाए, लेकिन नहीं, यहाँ पर छात्र आपके एग्ज़ाम से नहीं डर रहे हैं, ठीक है। मैं इनको यही कहना चाहूँगा कि छात्र जो हैं वो एग्ज़ाम से नहीं डर रहे हैं, बल्कि वो इस महामारी से डर रहे हैं, इस कोरोना महामारी से डर रहे हैं। सबसे ज़्यादा डर छात्रों के अंदर यही बैठा हुआ है, ना कि उनके अंदर एग्ज़ाम को लेकर कोई डर है। सभी छात्र एग्ज़ाम देने के लिए तत्पर हैं, बस उनको सुरक्षित एग्ज़ाम देना पड़े तो सभी एक एक बच्चा एग्ज़ाम देना चाहेगा, वो हर एक एक बच्चा एग्ज़ाम एग्ज़ाम देना चाहेगा कि हाँ उसके नंबर कैसे आते हैं, ठीक है, उसने अच्छी तैयारी की है या नहीं की है, ये आप नहीं डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन छात्र जो है वो हर एक बच्चा पेपर देना चाहेगा, ठीक है। कोई भी छात्र पेपर से नहीं डर रहा है, जैसा कि ये कह रहे हैं, ठीक है, कि कह रहे हैं कि अगर आज छात्रों ने अध्ययन किया है तो डर कैसा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर वही अश्विनी कुमार ने कहा है कि विश्वविद्यालय छात्रों के भविष्य का ध्यान रखते हुए कोविड नाइन्टीन के नियमों का पालन करते हुए परीक्षा संपन्न कराना होगा। ज्ञापन देने वाले शिवम सिंह महाजन आदि उपस्थित रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों बड़ी बात निकल के आ रही है कि यहाँ पर अभी लगातार मांग की जा रही है कि डायरेक्ट प्रमोट कर दिया जाए, लेकिन वहाँ पर से कुछ और मांग की जा रही है कि डायरेक्ट प्रमोट ना किया जाए और एग्ज़ाम थोड़ा बहुत करवा के ही प्रमोट किया जाए, ठीक है। और हालांकि देखिए बात ये भी निकल के आ रही है कि जितने भी छात्र हैं सारे के सारे छात्र जो हैं वो एग्ज़ाम देना चाहते हैं, ठीक है। मैंने मैं मेरे वीडियो पे बहुत सारे कमेंट आते हैं, छात्र यही सोचते हैं कि सर एग्ज़ाम देना पड़े तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कुछ छात्र ऐसे भी हैं जो ज़्यादातर छात्र प्रमोट करने की बात कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर क्यों प्रमोट करने की बात कर रहे हैं, क्योंकि उनके मन में एक डर है। कौन सा डर है? फेल होने वाला, फेल होने वाला डर नहीं है, उनके अंदर है कोरोना वायरस वाला डर, ठीक है। कोरोना वायरस वाला डर जो कि हर एक आदमी के हर एक आदमी के दिमाग में ये कोरोना वायरस डर पैदा किए हुए है, ठीक है। और बहुत घातक बीमारी है, तो सबके दिमाग में तो डर डर पैदा होगा ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दो आपके लिए बड़ी न्यूज़ थी कि आपका एक तो सेंटर जो है वो आपके घर के पास करवाया जा सकता है, ठीक है, जैसे सीबीएसई वालों को करवाया जा रहा है। और दूसरी बात यहाँ पर निकल के आ रही है कि जो चांसेस हैं वो कम हो रहे हैं आपके डायरेक्ट प्रमोट करने के, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना थी, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ।